इससे पहले दिल्ले के बाजारों में खासी रौनक दिख रही है मुसलिम समाज के लोग जमकर खरिदारी करते नजर आ रहे लाचपत नगर मार्केट में एद के बाजारों में रौनक देखी गई यहाँ पर महसीन ने बताया कि एद पर लोग नए कपले पहनते हैं परिवार के साथ लाचपत नगर मार्केट में खरिदारी करने पहुँचे हैं ओई दुकांदारे बता कि एद पर लाचपत नगर मार्केट में रौनक तो है लेकिन जो पहले के सालम हुआ करता था उस तरीके का नहीं दीकर रहा कि उत्सा तो बहुत है अभी लास्ट आज मतलब अल्विदा भी था मालास जुमा था एद की रमजान की और हो सकता है तो कलीद हो अगार चांद होगा तो तो इसलिए छोटे बच्चों के लिए या फिर जिनका छोटा कपड़ा है जो नहीं खरीद पाया तो आज जल्दी-ज दिन में गर्मी रहने की विटे से 12 से पहले कस्वार रहता है उसके बाद धोलगा हल्का चाशवता रहता है लेकिन शाम को साथ विज़े से एरोजा खोल लेते हैं तो बहुत अच्छी रहते होती है या वाहिंग खूब कर देते हैं लेकिनं येड के फेस्टीवल की तब आज गर्मी भी नहीं देख रहा कस्मर और सुपह से ही टचोड अच्छा रहुनाग है और शाम के समय तो साथ बजे के बाद जैसे मैंने आपको पहले बताया बहुत बढ़िया है पर जो पिछले जितने भी वर्षे को यह से अपकी बार थोड़ा कम लग रहा है यह तो दूग पैसों के ओवाब भी हो सकता है किसी को यहां जैसे सास resemb aún घुझारी के लिए । जिसको लेकर हम दिल्ली के मसहूर लाजपत्नगर मार्केट में पहुचे हैं और जहां पर हम आपको तस्वीरे दिखाएंगे कि एद की खरदारी करने के लिए लोग यहां पर पहुंच रहे हैं हाला कि अभी का जो समय है वह का गर्मी होने की वज़ा से थोरा लोग कम है मगर जैसे ही साम जैसे जैसे साम बित्ता जा रहा वैसे वैसे लोग जो है यहां बढ़ते जा रहे हैं और मार्किट और हर्सुमालाज के साथ यहां पर पहुच रहे हैं है और हम आपको बतादे कि जो आप तस्वीरे देख रहे हैं याजपत्रगर सेंटरल मार्केट की है जहांपर आप आप देख सकते हैं कि लोग यहां पर एद की खर्डारी के लिए पहुच रहे है और लोगों में एक उत्सा और उसकी उत्सा के साथ यहां पर खर्डारी कर रहे हूए यहां के दुकांदारों ने भी बताया कि मार्केटिंग अच्छी हो रही है क्योंकि एद है और दो-चार दिन पहले से ही मार्केटिंग शुरू हो गई है लेकिन कल एद है और आज एद की जो आखरी खरदारी है वह यहां पर की जा रही है जिसके बज़ा से यहां पर भीड भी काफी दिखाई दे रहा है हरी किशोर स जी मीडिया देले